जय जोहार, नमस्कार, मैं सुदामा वर्मा और आप लोग देख रहे हैं Chhattisgarh TV. साथियों, आज धान की दो ऐसी वैरायटी के बारे में आप लोगों को बताने जा रहे हैं जो सबसे ज्यादा उत्पादन देने में सक्षम है, जिसमें बहुत ही कम रोग लगते हैं, जिसमें मुख्य दो प्रकार के रोगों का कहना चाहिए रेजिस्टेंस पावर डेवलप किया गया है। तो आइए वो कौन-कौन सी ऐसी खास धान है जो सबसे ज़्यादा उत्पादन देने में सक्षम है, दो तीन रोगों के प्रति सहनशील है, उसका रोपाई करने का समय क्या है, पकने का सही समय क्या है, और इस वैरायटी में ऐसी कौन-कौन सी खासियत है जिससे हमारे देश के टॉप उत्पादन देने वाले वैरायटी में शामिल है। तो आइए इन्हीं सभी बातों को विस्तार पूर्वक जानने के लिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और आप लोगों से निवेदन है कि अगर आपने हमारे Chhattisgarh TV चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य सब्सक्राइब करें। तो आइए जानते हैं कि वह कौन सी वैरायटी है जो सबसे ज़्यादा उत्पादन देने में सक्षम है। तो सबसे पहली टॉप वन में वैरायटी है वो है arise 6129 gold. जी हाँ, अराइज कंपनी का 6129 गोल्ड ये एक ऐसी वैरायटी है जिसके प्रति एकड़ बीज दर लगभग 6 से 7 किलो लगता है एक एकड़ रोपाई के लिए, और इसके रोपाई का सही समय 10 जून से लेकर 15 जुलाई तक है। पकने का समय मात्र 115 दिन से 120 दिन का है। और साल में अगर हम तीन फसल लेना चाहते हैं अपने जमीन पर, अपने खेत पर, तो तीन फसल लेने के लिहाज से यह धान बहुत ही कम समय में तैयार हो जाता है कटने के लिए। तो ये कहना चाहिए इस धान की खेती करके आप साल में तीन फसल तक ले सकते हैं। इस धान की अगर हम मुख्य विशेषता की बात करें तो यह भारत का पहला ऐसा ब्लास्ट और बीएलबी से रहित धान है जिस पर कहना चाहिए रेजिस्टेंस पावर डेवलप किया गया है। मतलब इस धान में ब्लास्ट का और बीएलबी का रोग बिल्कुल भी नहीं लगता, ये इन दोनों रोगों से फ्री है और अन्य रोग भी इसमें बहुत कम लगते हैं। और बहुत कम सिंचाई पर इस धान को हम पका कर कहना चाहिए तैयार कर सकते हैं। मतलब कम सिंचाई में भी यह धान बहुत अच्छा उत्पादन देने में सक्षम है। पौधे की जो ऊंचाई है 105 सेंटीमीटर लगभग होता है, तना काफ़ी मजबूत होता है, इसलिए आंधी तूफान झेल जाता है और इतनी आसानी से यह धान गिरता नहीं है। और कम पानी में चूंकि यह फसल जो है बहुत अच्छा उत्पादन देता है, कम लागत में, कम बीमारी में कहना चाहिए, और बहुत ही कम समय में बहुत अच्छा उत्पादन किसानों को दे जाता है, इसलिए यह जो धान है वो किसानों के बीच में बहुत लोकप्रिय है। तो यह तो रहा arise 6129 का। और इसके अलावा एक और धान है जो बहुत बढ़िया है जिसका नाम है जेके सीड का 2082। तो इससे पहले कि जेके सीड्स के 2082 के बारे में हम आपको बताएं, हम अराइज इकसठ उनतीस जिसके बारे में अभी बात किए हैं, उसकी उत्पादन क्षमता बता दें, चूंकि यह धान मोटा है, यह मोटा धान है और वजन काफ़ी अच्छा है, तो इसके चलते इसका जो उत्पादन दर है वो प्रति एकड़ 30 से लेकर 32 से 33 क्विंटल तक उत्पादन आराम से दे जाता है। तो किसान साथियों, यदि आप लोग मोटे धान की खेती करना चाहते हैं और 32-33 क्विंटल तक का उत्पादन लेना चाहते हैं तो इस वैरायटी को जरूर लगाएं। तो आइए अब बात करते हैं जेके सीड्स का बीस बयासी। तो यह एक ऐसी धान है जो खाने में बहुत अच्छा है, बहुत ही स्वादिष्ट है और बहुत ही अच्छा है। इसका चावल की क्वालिटी काफ़ी शानदार है, तो इसलिए इसे बेचने में भी आसानी होता है और रेट बहुत अच्छा मिलता है। तो जेके सीड्स का जो बीस बयासी है वो प्रति एकड़ पाँच से छः किलो बीज दर लगता है और इसकी जो रोपाई है वो पंद्रह जून से लेकर बीस जून तक किसान भाई कर सकते हैं। इसका जो ऊंचाई है वो लगभग 110 सेंटीमीटर होता है और तना काफ़ी मजबूत होता है, इतना मजबूत कि हल्का फुल्का आंधी तूफान को ये झेल जाते हैं और इतनी आसानी से गिरता नहीं है। और इसमें लगभग लगभग दो से तीन रोगों के प्रति रेजिस्टेंस पावर डेवलप किया गया है। तो इसमें भी काफ़ी कम खर्च आता है इसकी खेती करने के लिए, मतलब काफ़ी कम खर्चे में इसकी खेती हो जाती है। तो चूंकि यह खाने में बहुत अच्छा है और काफ़ी स्वादिष्ट है और भारी उत्पादन देने में भी सक्षम है, इसलिए यह किसानों की बहुत पसंदीदा वैरायटियों में से एक है। तो यह जो वैरायटी है वह लगभग लगभग प्रति एकड़ 35 से 38 क्विंटल तक उत्पादन निकालकर आराम से दे सकता है। तो बहुत ही कम पानी में भी आप इसकी खेती करके लगभग लगभग पैंतीस छत्तीस क्विंटल का उत्पादन ले सकते हैं। तो किसान भाइयों से अनुरोध है कि अपने पसंद के इन दोनों वैरायटियों में से जो वैरायटी चाहें आप लोग खेती करके अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।